Friends, welcome to swing trade. Friends, आप अभी जो वीडियो हम स्टार्ट करेंगे एक लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का stock के बारे में बात करेंगे, जो कि अभी करंट मार्केट प्राइस पे जो चल रहा है इसका प्राइस है, तो ये वो ये लेवल पे हम बाय करके चल सकते हैं, जो कि बेहतरीन अभी अपॉर्चुनिटी अभी अवेलेबल है। ये stock में हमें लॉन्ग टर्म के लिए एक वैल्यू बाइंग हो सकता है, ये stock में आप नज़र बना के रखिए, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है, ये चैनल पे प्लेलिस्ट अलग-अलग बनाया हुआ है, ये प्लेलिस्ट देख के आपके पोर्टफोलियो में जो भी stock रहेगा आप अपना stock, stock का एनालिसिस यहाँ से देख के कौन सा प्राइस पे आपको निकलना है निकल सकते हैं, या तो फिर प्रॉफिट बुकिंग उस लेवल पे कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपका swing trade का होराइजन है तो, अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो है तो, तो फिर आप लेके चल सकते हैं stock को, और बाय एंड डिप्स कहाँ पे करना है तो वीडियो देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। अगर आप Technical Analysis सीखना चाहते हैं, ये फोल्डर में से जो वीडियो है या ये प्लेलिस्ट देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा, ठीक है। अभी चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो पहला stock के बारे में हम बात करेंगे वो पहला stock है कोलपाल के बारे में हम बात करें, जो कि कोलगेट कंपनी के बारे में। इस कंपनी में एक बहुत अच्छा सा अभी अपॉर्चुनिटी अभी चल रहा है, जो कि देखिए काफ़ी दिन से वही सेम लेवल पे stock चल रहा है। अभी अगर एक साल पहले के हम देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पे जनवरी में भी यही सेम प्राइस पे था, जो कि सोलह सौ रुपये का रेंज पे चल रहा था, अभी वही सेम रेंज पे चल रहा है। अभी हम इसी लेवल पे बाई करके चल सकते हैं, ठीक है। तो अभी जो लेवल निकल करके आता है तो ये एक सोलह सौ पैंसठ का लेवल पे आप नज़र बना के रखिए, इस लेवल पे बाई करके चल सकते हैं, जो कि एक बहुत अच्छा सा अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। और ये सारे large cap stock है, आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में इमीडिएटली लेके चल सकते हैं। ये सारे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में इमीडिएटली लेके चल सकते हैं। अगर आप swing trade भी करना चाहते हैं इसमें कर सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है, ये आपका रिस्क फ्री stock है, इसमें कोई भी रिस्क नहीं है और इसमें साल में आप थर्टी परसेंट ईजिली ले सकते हैं। इसमें थोड़ा गेन कम आ सकता है क्योंकि सिक्स मंथ्स में फिफ्टीन परसेंट का गेन इसमें मिल सकता है और साल में थर्टी परसेंटेज का गेन इसमें ईजिली मिल सकता है, रिस्क फ्री investment है, ठीक है। तो ये stock में नज़र बना के रखिए, अगर आप लेना चाहते हैं तो इमीडिएटली बाय करके चल सकते हैं, जो कि मंडे के दिन में, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आज के दिन में अगर डिलीवरी देखेंगे, जो लास्ट trading सेशन का अगर डिलीवरी देखते हैं, यहाँ पे देख लीजिए one lakh seventy three thousand का क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है, इसमें सिक्सटी थाउजेंड का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि थर्टी फाइव परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है stock में, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट stock के बारे में जो बात करेंगे, अगर ये stock का एनालिसिस करना चाहे तो कर सकते हैं। ये stock में तो बहुत बार हमने चर्चा भी किया है, इस stock में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे देखिए debt free, almost debt free company है और आर ओ सी 92 का आर ओ सी है। यहाँ पे अगर देखते हैं एक large cap stock है, forty six thousand market cap, sorry forty six thousand crore का मार्केट कैप है, ठीक है। तो प्रमोटर प्लेज भी जीरो है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, कोई भी इशू नहीं है stock में। आप इमीडिएटली मंडे का दिन में अगर बाय करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो लेवल के हिसाब से आप इंतजार कर सकते हैं, जो कि सिक्सटीन सिक्सटी फाइव तक इंतजार कर सकते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट stock के बारे में जो बात करेंगे, आप वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। आप अगर वीडियो लास्ट तक देखते रहेंगे, मैं आपको बताऊंगा मेरा कौन सा फेवरेट stock है। ये पांच stock के अलावा मैं और एक मेरा फेवरेट stock के बारे में मैं बताऊंगा, जो कि अभी आपको एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। उसको अगर आप लेके चलेंगे सिक्स मंथ्स में ट्वेंटी परसेंट का गेन मिल सकता है, और वो भी फिर large cap stock है, ठीक है। इसमें कोई भी इशू नहीं है, लास्ट तक आप देखते रहिए।
देखिए नेक्स्ट stock के बारे में हम जो बात कर रहे हैं नंबर टू stock है, जो कि H D F C M C, ठीक है। H D F C M C में आप बिल्कुल नज़र बना के रखिए। अभी आप इमीडिएटली करंट मार्केट प्राइस से ले सकते हैं, क्योंकि बहुत अच्छा सा अपॉर्चुनिटी अभी मिल रहा है, ठीक है। अगर आप सिक्स मंथ्स तक होल्ड करके चलते हैं ना, आपको एक बहुत बेहतरीन रिटर्न मिल सकता है। इसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट का रिटर्न भी मिल सकता है। आप नज़र बना के रखिए stock को, आप लेके चल सकते हैं, एक अच्छा सा गेन इसमें मिल सकता है सिक्स मंथ्स में। बहुत अच्छा सा stock है, जो कि एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, large cap stock है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आज के दिन में अगर हम देखेंगे पिछला trading सेशन में इसका डिलीवरी परसेंटेज हम चेक करेंगे, कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है stock में। देखिए क्विकली एक बार देख लेते हैं, जो कि तीन लाख छत्तीस हज़ार का क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है, इसमें डिलीवरी क्वांटिटी उठाया गया है जो कि दो लाख दो लाख चार हज़ार का डिलीवरी उठाया गया है, एक सिक्सटी पर सिक्सटी वन परसेंटेज का एक डिलीवरी उठाया गया है। बहुत अच्छा सा डिलीवरी भी इसको हम मान के चलेंगे। अगर आप, आप, आप इसको लॉन्ग टर्म होल्डिंग के लिए लेना चाहते हैं तो ये बेहतरीन एक क्या है इसमें देखिए डिविडेंड कितना देता है, देखिए एक अच्छा सा डिविडेंड पेइंग stock है, ठीक है। देखिए ट्वेंटी में ट्वेंटी एट रुपीज़ का डिविडेंड दिया है, ट्वेंटी वन में थर्टी फोर रुपीज़ का डिविडेंड दिया है, अच्छा सा डिविडेंड ये stock में मिल रहा है, ठीक है। तो आप देख लीजिए एक डेट फ्री कंपनी भी है, कंपनी में कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, एसेट मैनेजमेंट कंपनी है, जीरो डेट है, प्रमोटर एक रेप्यूटेड ब्रांड का प्रमोटर है, H D F C group का प्रमोटर है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और large cap stock है। ये अभी आदित्य बिरला सन लाइफ का एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी लिस्टेड हुआ है, इसके वजह से stock में थोड़ा सा फॉल आया है, ये ज़्यादा दिन नहीं रहने वाला है, ठीक है। stock फिर अपना Technical Analysis भी उस हिसाब से बोल रहा है, चल पड़ेगा बहुत जल्दी, एक अच्छा सा रिटर्न दे देगा अभी ये सिक्स मंथ्स में, ठीक है। ये stock को आप लेके चलिए, अगर आप लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में रखना चाहते हैं रख लीजिए, ट्वेंटी ईयर्स तक अगर इस stock को रख के चलते हैं कि हंड्रेड एक्स का रिटर्न भी मिल सकता है, नहीं तो मिनिमम तो फिफ्टी एक्स रिटर्न मिल ही जाएगा इस stock में। जिस हिसाब से म्यूचुअल फंड का पेनेट्रेशन चल रहा है हमारा कंट्री में, जिस हिसाब से अभी म्यूचुअल फंड में investment चल रहा है, एफडी से निकाल के अभी सब लोग म्यूचुअल फंड की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, stock market की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, इस stock को आपका पोर्टफोलियो में जरूर रखना चाहिए। अभी थर्ड stock के बारे में बात करेंगे जो कि आईसीआईसीआई लोम्बार्ड है। आईसीआईसीआई लोम्बार्ड भी काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन में चल रहा है। देखिए अभी अगर हम जाएंगे एक साल का पुराना प्राइस जो नवंबर में चल रहा था, नवंबर का प्राइस अगर आप देखते हैं यहाँ पे देखिए वही सेम करंट लेवल पे चल रहा है, ठीक है, जो कि पंद्रह सौ रुपये का रेंज पे लास्ट ईयर चल रहा था, अभी भी वही सेम है। मतलब stock बिल्कुल भागा हुआ नहीं है। जहाँ पे बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, ये सारे stock जहाँ पे पीडीलाइट, ये सब stock ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, एक एक साल में फिफ्टी परसेंट हंड्रेड परसेंट का रिटर्न दे चुका है। जहाँ पे पीडीलाइट हुआ, जहाँ पे टाइटन हुआ, ये सब अच्छा सा रिटर्न दे चुके हैं। लेकिन ये stock में अभी तक मूवमेंट नहीं आया, यहाँ पे मोमेंटम अभी तक नहीं आया। ये stock में अभी अगर पोजीशन बना के चलेंगे आने वाले टाइम पे आपको बहुत अच्छा सा रिटर्न मिल सकता है, ठीक है। और जो stock मोमेंटम में है वहाँ पे पोजीशन मत बनाइए, जैसे कि आईटी stock हुआ वहाँ पे मोमेंटम में चल रहा है, वो stock में हमें भी पोजीशन बनाए कोई फायदा नहीं है, फंस सकते हैं, ठीक है। बजाज फाइनेंस, बजाज फिनसर्व, पीडीलाइट, ऐसे बहुत सारा stock है, टाइटन है, डी मार्ट है, तो ये सब stock में आप थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, जब टाइम आएगा उस टाइम पे मैं वीडियो बता वीडियो बना के आपको बता दूंगा, ठीक है। तो अभी इसका हम एक डिलीवरी परसेंटेज भी चेक कर लेते हैं, stock में कितना परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है क्विकली एक बार चेक कर लेते हैं। अगर हम देखेंगे डिलीवरी का परसेंटेज, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड देख लीजिए, 75% का एक डिलीवरी उठाया गया, बहुत अच्छा सा डिलीवरी क्वांटिटी माना जाएगा। 75% का डिलीवरी उठाया, जो कि शॉर्ट टर्म वाले के लिए भी, शॉर्ट टर्म जो गेन लेना चाहते हैं उन्होंने भी यहाँ पे डिलीवरी उठाया हुआ है, जो लॉन्ग टर्म के लिए भी लेना चाहते हैं वो लॉन्ग टर्म वाले भी लिए हुए हैं, जो कि 12 लाख क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है, क्वांटिटी भी अच्छा सा क्वांटिटी ट्रेडेड हुआ है। यहाँ पे 9,71,000 का क्वांटिटी यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, ठीक है। अगर क्विकली हम एक बार इसका फाइनेंशियल अगर देख लेंगे तो यहाँ से भी एक क्विकली एक बार देख लेते हैं। large cap stock है, एक 75,000 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर हम देखते हैं आरओसी, एक 27% का आरओसी है, डेट फ्री कंपनी है, 0.06 का डेट है। अगर लास्ट चार क्वार्टर का अगर हम देखते हैं यहाँ पे प्रॉफिट एक 1400 करोड़ का प्रॉफिट आया है, तो प्रमोटर प्लेज भी जीरो है और ऑल टाइम हाई जहाँ पे 1675 था, अभी हमें थोड़ा सा करेक्शन पे भी मिल रहा है जो कि 1529 पे। काफ़ी दिन से stock कंसोलिडेशन में चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर प्रमोटर का होल्डिंग देखेंगे तो एक 51.87 का प्रमोटर होल्डिंग है, एफआई के पास में 29.75% का एफआई के पास में है, यहाँ पे डीआईआई के पास में 11.69 है। यहाँ पे देखिए अभी हमारा रिटेल इन्वेस्टर के पास में माल ही नहीं है। stock जो भागेगा ना, जहाँ पे यहाँ पे एक Multibagger रिटर्न देने वाला है, यहाँ से जो इसी हिसाब से देख रहा है stock, जिस हिसाब से भागेगा, यहाँ पे हमारा रिटेल इन्वेस्टर के पास में माल ही नहीं है। ये stock में आप पोजीशन इमीडिएटली बना के बैठी है, ठीक है। एक बहुत बेहतरीन Multibagger रिटर्न मिलने वाला है। आप पोजीशन से देख लीजिए ना, यहाँ पे हमारे रिटेल इन्वेस्टर के पास में टोटल माल है ही नहीं, सब एफआईआई के पास में है, डीआईआई के पास में है, यहाँ पे प्रमोटर के पास में है, ठीक है। तो नेक्स्ट stock के बारे में बात करेंगे जो कि फोर्थ नंबर stock है। देख लीजिए जो फोर्थ नंबर stock है बर्जर पेंट है। बर्जर पेंट भी काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन चल रहा है, जिस हिसाब से वहाँ पे आपका एशियन पेंट जिस हिसाब से रिटर्न दिया, जिस हिसाब से मोमेंटम में चल रहा है, तो ये stock में काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन में चल रहा है। देखिए लास्ट ईयर अगर आप देखेंगे तो लास्ट ईयर अभी सिक्स एक एट नाइन मंथ्स टेन मंथ्स में stock कहाँ तक गया, कहीं गया ही नहीं, वही सेम रेंज पे चल रहा है, ठीक है। तो ये stock को आप अभी कंसीडर कर सकते हैं, अभी का मार्केट प्राइस से बाई करके चल सकते हैं, नहीं तो इस लेवल पे बाई करके चल सकते हैं, जो कि यहाँ पे बहुत बार सपोर्ट ले रहा है stock, जो कि 810 का रेंज पे आप बाई करके चलेंगे तो आपके लिए एक वैल्यू बाइंग हो सकता है, ठीक है। लेकिन पाँच दस रुपये का देखने का कोई मैं मुझे लग नहीं रहा है इतना कुछ ये, क्योंकि आप लॉन्ग टर्म के लिए लेके चल रहे हैं ना, तो इसलिए आपको ये पाँच दस रुपये देखना भी नहीं चाहिए। एक अच्छा सा लेवल पे चल रहा है, काफ़ी दिन से कंसोलिडेशन भी हो चुका है, तो आप ले लीजिए अभी थोड़ा सा क्वांटिटी आप लेके चल सकते हैं, जो कि बर्जर पेंट है, बहुत बेहतरीन कंपनी है, एक Multibagger stock है। अगर आप देखेंगे ना इसका सॉरी, अगर इसका आप सी ए जी आर रिटर्न देखेंगे 10 साल में, देख लीजिए एक 37% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है जो कि stock ने, ठीक है, बहुत बेहतरीन stock है। यहाँ पे आर ओ ई अगर देखेंगे 10 साल में 24% का सी ए जी आर का रिटर्न जो आर ओ ई में दिया है। प्रॉफिटेबल कंपनी है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, ट्रैक रिकॉर्ड है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। large cap stock है, 80,000 करोड़ मार्केट कैप है। यहाँ पे आर ओ सी देख लीजिए 27% का आर ओ सी है, डेट कितना है point nine, point one nine percentage का जो डेट है। और यहाँ पे अगर देखते हैं यहाँ पे प्लेज परसेंटेज जीरो है, ठीक है। तो ये stock को आप इमीडिएटली कंसिडर करके चल सकते हैं। इमीडिएटली हम एक देख लेते हैं इसका जो लास्ट trading सेशन में कितना परसेंटेज यहाँ पे माल उठाया गया है, डिलीवरी कितना परसेंटेज उठाया गया है। अगर हम देखते हैं ये stock में देख लीजिए थर्टी नाइन परसेंटेज का एक यहाँ पे डिलीवरी उठाया गया है, ठीक है। Multibagger stock है, आप इमीडिएटली थोड़ा सा क्वांटिटी बाय करके चल सकते हैं। अगर थोड़ा सा और भी फॉलो आएगा यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज के पास में और थोड़ा सा क्वांटिटी ऐड करके चल सकते हैं, ठीक है। आपका एवरेजिंग प्राइस भी बराबर आ सकता है। तो नेक्स्ट stock के बारे में जो बात करेंगे ये फिफ्थ नंबर stock है, कैम्स के बारे में बात करेंगे। ये मिड कैप stock है, ठीक है, ये midcap stock है, इसमें थोड़ा वेटेज कम दीजिए। तो ये stock भी अपना पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं, जो कि 100 डे मूविंग एवरेज के पास में चल रहा है। ये stock आपका पोर्टफोलियो में अभी आप लेके चल सकते हैं, क्योंकि midcap stock जो है ना वो ज़्यादातर hundred day moving average support लेके चलता है, बहुत ज़्यादा मोमेंटम में होता है वो stock, ठीक है। अभी थोड़ा सा क्वांटिटी आप बाय करके चल सकते हैं, क्योंकि बहुत बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया, तीन बार यहाँ पे सपोर्ट ले चुका है। अभी आप इमीडिएटली बाय करके चल सकते हैं कि अच्छा सा अपॉर्चुनिटी आपको दे रहा है। अगर यहाँ से भी थोड़ा सा फॉल आ सकता है आगे, क्योंकि हमें किसी को नहीं पता stock कहाँ पे रुक सकता है, ठीक है। अगर यहाँ पे थोड़ा सा भी और करेक्शन आ सकता है तो और थोड़ा सा माल अक्यूमुलेट करके चल सकते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे 2-3 stock लेके चलते हैं, अगर और 10-15% का फॉल अगर आता है तो और थोड़ा सा एवरेज कर सकते हैं। बहुत अच्छा सा stock है, इसमें आपको शॉक भी बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए, ठीक है, क्योंकि stock जब भागता है तो यहाँ पे करेक्शन भी होना लाजमी है। अगर करेक्शन नहीं होगा तो हम फिर ये अच्छा सा stock को कैसे हम अक्यूमुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए 51% का जो कि यहाँ पे डिलीवरी का डाटा निकल करके आता है, जो कि लास्ट trading सेशन में फ्राइडे में 4,61,000 का यहाँ पे ट्रेडेड क्वांटिटी है। यहाँ पे अगर डिलीवरी देखेंगे 2,33,000 का डिलीवरी उठाया गया है, जो कि 51% का डिलीवरी उठाया गया है stock में। बहुत अच्छा सा stock है, एक Multibagger है। कैम्स का अगर आप देखेंगे इसने तो एक अच्छा सा रिटर्न दिया एक साल में। अगर देखते हैं देख लीजिए कि 134% का रिटर्न दिया है, इतना बड़ा फल होने की फल होने के बावजूद भी, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ट्रैक रिकॉर्ड देख लीजिए, जो कि नेट प्रॉफिट भी बहुत अच्छा से ग्रोइंग हो रहा है। यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे डेट फ्री कंपनी है। आरओसी देखिए 57% का आरओसी है, प्रमोटर प्ले जीरो है, ठीक है। ऑल टाइम हाई जो था 4000 का था, अभी 3100 पे आपको मिल रहा है, जो कि 30% का करेक्शन भी stock में हो चुका है, 25% का करेक्शन हो चुका है, ठीक है। अब थोड़ा सा अक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। तो नेक्स्ट जो लास्ट मेरा फेवरेट stock है, मैं आपको बताना चाहूँगा। मैं यहाँ पे ये stock को अगर आप लेके चलते हैं, ये भी एक large cap stock है, ये भी एक बहुत बेहतरीन रिटर्न आपको दे सकता है। ये stock में अगर आप पोजीशन बना के चलते हैं, अगर सिक्स मंथ्स तक एक stock को होल्ड करते हैं, फिर भी आपको एक थर्टी परसेंटेज का रिटर्न दे सकता है, जो कि large cap stock है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये मेरा तरफ से मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आपको इस, इसको भी आपको पोर्टफोलियो में कंसिडर करना है, कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक देखिए एक साल दो साल का डाटा अगर देखेंगे ना, देखिए यहाँ पे 200 मूविंग एवरेज से थोड़ा सा अगर नीचे भी आ रहा है तो इमीडिएटली वहाँ से बाउंस बैक हो जाता है। तो इस हिसाब से आप देख लीजिए तो 200 डे का एक सपोर्ट प्राइस के पास में चल रहा है, जो सॉरी 100 डे का सपोर्ट प्राइस के पास में चल रहा है, तो आप इमीडिएटली अकोमुलेट करके चल सकते हैं। अगर थोड़ा सा फॉल होता है और थोड़ा सा क्वांटिटी नीचे से भी आप उठा सकते हैं, ठीक है। अगर आज लास्ट trading सेशन में हम देखते हैं कितना क्वांटिटी उठाया गया है, एक बार देख लेते हैं। देखिए थर्टी फाइव परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया है तो ये stock में। अगर इसका फंडामेंटल हम चेक करेंगे, यहाँ पे एक बार फंडामेंटल भी stock का चेक कर लेते हैं। देखिए एक large cap stock है, forty two thousand market cap है। यहाँ पे अगर आरओसी देखते हैं थर्टी फोर का आरओसी है। यहाँ पे डेट देखेंगे तो zero point two two percentage का जो कि डेट है। यहाँ पे प्रॉफिटेबल कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, प्रमोटर प्लेस भी जीरो है, अभी हमें करेक्शन पे मिल रहा है, ठीक है। यही ये पांच stock था जो कि मेरे तरफ से मैंने भी एक प्रो टिप्स बताया, जो कि छः नंबर कंपनी जो कि गुजरात गैस आपके लिए भी सही हो सकता है। लेकिन कोई भी stock बाय करने से पहले खुद का एनालिसिस जरूर कर लीजिए, आपका खुद का एनालिसिस के बेस पे stock बाय करके चलिए, ठीक है। यही सब stock था। अगर आपका अपना पोर्टफोलियो में लेके चलते हैं, एक बेहतरीन रिटर्न आपको मिल सकता है, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए अपना अभी क्या करंट मार्केट प्राइस में बाय करके चल सकते हैं ये stock. ये वीडियो अगर आपको पसंद आया, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो ये वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.